नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है FASTERPLUS NEWS में। और आज उपस्थित हैं जनपद महाराजगंज के परतावल नगर पंचायत वार्ड संख्या सात में। मैं आपको बता दूं कि अपने चैनल के माध्यम से लगातार प्रत्याशियों से रूबरू हो रहे हैं और एजेंडे पे चर्चा परिचर्चा कर रहे हैं। और चर्चा परिचर्चा करने का मतलब ये है कि हम नगर पंचायत की जेन्युइन समस्याओं को आपको अपने चैनल के माध्यम से दिखाने का काम करेंगे और उन प्रत्याशियों से मिलने का काम इसलिए कर रहे हैं कि प्रत्याशी के मन में एजेंडा क्या है और चुनाव जीतने के बाद क्या करने वाले हैं। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो FASTERPLUS NEWS आप लोगों की तरफ से इन प्रत्याशियों से सवाल करेगा। इसलिए हमारे चैनल पे बात करने के लिए बहुत सभी प्रत्याशी जो हैं वो कतरते हैं और दूर भागते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि हम उन सभी प्रत्याशियों से मिलके रहेंगे और नगर पंचायत की समस्या को जान के रहेंगे। जो नगर पंचायत की समस्या हम मीडिया कर्मी से नहीं बात कर पाएगा वो आगे किस तरह से आपके और आपके अधिकार की लड़ाई लड़ पाएगा उच्च अधिकारियों से। तो आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं इसी क्रम में परतावल नगर पंचायत के वार्ड संख्या सात से शैलेश सिंह जी, वार्ड संख्या
नहीं नहीं आठ।
वार्ड संख्या आठ से शैलेश सिंह जी। हम इनसे बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कि इनके वार्ड संख्या आठ में क्या समस्या है, किन समस्याओं को लेकर चुनावी लड़ रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत नेताजी, कैसे हैं?
जी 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 बहुत अच्छे बहुत अच्छे हैं।
जी
आपके ये क्या नाम है फास्टर न्यूज़ चैनल के माध्यम से मैं अपने नगर पंचायत परतावल के सभी सम्मानित जनता को पैर छू कर प्रणाम करता हूँ। जी।
नेताजी, क्वालिफिकेशन क्या है, आप कितनी पढ़ाई की है?
जी मैं इंटरमीडिएट हूँ।
इंटरमीडिएट है, आप फर्स्ट क्लास हैं, आपकी लंबाई चौड़ाई भी है, एक युवा हैं, आप राजनीतिक क्षेत्र में क्यों आ रहे हैं पढ़ाई लिखाई करने के बाद?
जी। जी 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 जी। नहीं देखिए हमारा हमेशा से शुरू से ही जब से हमने पढ़ाई छोड़ा है शुरू से ही लोगों के प्रति लगाव रहा है लोगों का काम करना बिना किसी पद के बिना किसी और भी माध्यम से मैं हमेशा लोगों का सहयोग करता रहा हूँ और आगे भी अगर किसी पोस्ट पे आता हूँ तो आगे भी ये प्रयास जारी रहेगा।
क्या बदलाव करने वाले हैं, क्या सोच के साथ आए हैं राजनीतिक क्षेत्र में वार्ड संख्या आठ में?
जी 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 बदलाव तो बहुत कुछ करने को सोचा हमने। सबसे प्रमुख चीज़ है हमारे यहाँ नाली और बिजली और शिक्षा।
जी
शिक्षा इसलिए कहना चाहूँगा कि लोग हमारे यहाँ के चूँकि मैं मिडिल क्लास का आदमी हूँ और एक किसान का बेटा भी हूँ तो लोगों से लगाव और झुकाव के कारण मैं ये कहना चाहूँगा कि लोग आज ग्रसित हैं प्राइवेट स्कूलों से और हमारे वार्ड में भी सरकारी स्कूल है तो मैं उस कारण को जानना चाहता हूँ और जानूँगा भी और प्रयास करूँगा बदलने का कि लोग अपना बच्चे को क्यों नहीं सरकारी स्कूल में भेज रहे हैं।
जी जी
हमेशा से प्रयास करूँगा ताकि स्कूल अच्छा रहे और लोग अपना इस बच्चे को सरकारी स्कूल में भेजें और अगर कोई दिक्कत आती है तो उसके लिए मैं खड़ा रहूँगा।
जी मैं बता दूं कि आ, सबसे ज़रूरी चीज़ होती है इंसान के जीवन में शिक्षा और स्वास्थ्य। अगर शिक्षा और स्वास्थ्य अगर बेहतर रहे तो कोई भी बच्चा या कोई भी बच्ची किसी भी क्षेत्र में माहिर हो सकती है और अपनी प्रतिभा का हुनर दिखाकर देश प्रदेश और गांव का नाम रोशन कर सकती है। नेताजी के जज्बे को बहुत ही सराहनीय आपका ये मुद्दा है। और नेताजी मैं जानना चाहूँगा कि क्या जनता आपकी बातों को समझ पा रही है?
जी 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 बिल्कुल, खूब सहयोग मिल रहा है, खूब समझ रही है जनता हमारी बातों को और जनता ही हमें चुनाव लड़ा रही है, मैं अपने मन से चुनाव नहीं लड़ रहा हूँ।
आप एक युवा हैं, युवाओं का कितना सहयोग मिल पा रहा है?
युवाओं का भरपूर, बूढ़ों का, बच्चों का, सबका सहयोग है, महिलाओं का, सभी लोगों का पूर्ण सहयोग, पूर्ण आशीर्वाद है हमको।
जी, ऐसा देखा गया कि चुनाव में बहुत ज़्यादा रुपये खर्च करने पड़ते हैं, तो चुनाव में कितना खर्च करने वाले हैं?
नहीं, पैसा तो मैं कोई खर्च करने वाला नहीं हूँ, लोग हमें लड़ा रहे हैं, लोग सहयोग दे रहे हैं, लोग आशीर्वाद देंगे और वोट करेंगे।
अच्छा, आ, सबसे पहले चुनाव जीतने के बाद आ, कौन सा कार्य करने वाले हैं?
मैं अपने यहाँ का नाली, अपने वार्ड का रोड, सड़क और ये जो जर्जर तार हैं उसको मैं ठीक करवाने का काम करूँगा।
जी, ये आपका नगर पंचायत जो है आ, ये जो बना है, आप इसका श्रेय किसे देना चाहेंगे?
जी। जी, ये हमारे लोकप्रिय विधायक माननीय ज्ञानेंद्र सिंह जी एवं पूज्य महाराज जी के द्वारा हुआ है, मैं उनको तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ।
जी, नगर पंचायत में तब्दील होने के बाद क्या विकास कितनी गति से होने वाली है?
जी। जी, विकास तो बहुत तेज़ हो भी रहा है, माननीय विधायक जी के प्रयासों से काफ़ी विकास हुआ है हमारे यहाँ, कुछ शेष है जो आगे हम लोग करेंगे और माननीय विधायक जी का सहयोग रहेगा भी।
आ, तो किसी पार्टी से तैयारी चल रही है या फिर नहीं?
नहीं, अभी तो किसी पार्टी से तैयारी नहीं है, आगे देखेंगे, किसी पार्टी के बारे में अभी सोचा नहीं हमने, आगे देखेंगे।
जहाँ तक की बात की जाए तो बुजुर्ग बुजुर्ग चाचा भाई, पिता तुल बुजुर्ग नौजवान लोग कहते हैं कि युवा है, बातों को समझ नहीं पाता है, तो आप चुनावी क्षेत्र में चल रहे हैं, मिल रहे हैं बुजुर्गों से, तो कहीं आपको नादान तो नहीं समझ रहे?
जी। जी, जी। जी। जी, जी, जी। नहीं नहीं नहीं, बुजुर्ग हमारा उठना बैठना अधिकतर बुजुर्गों के बच्चों के साथ ही है। भरपूर आशीर्वाद मिल रहा है, सहयोग मिल रहा है, उन लोगों के कहने से ही मैं चुनाव लड़ रहा हूँ और इस क्षेत्र में आया हूँ। जी।
आ, और जनता से क्या अपील करना चाहेंगे अपने चुनाव की तैयारी को लेकर?
जनता से अपील करना चाहूँगा कि आप निष्पक्ष होकर वोट करें, बिना किसी बहकावे के, बिना पैसा, बिना किसी अन्य चीज़ के, बिना पदार्थ के आप निष्पक्ष होकर चुनाव करें, हम हमेशा आपके साथ रहेंगे।
एक समस्या और देखा गया नेताजी, आपके वहाँ पानी पीने की समस्या को लेकर लोगों को रोज़ बीस रुपए की बोतल यानी कैन खरीद कर पानी पीना पड़ता है।
जी। जी, जी, जी।
बहुत, चूँकि आप जानते हैं कि पानी थोड़ा सा ख़राब होते जा रहा है, आ, बहुत जेन्युइन समस्या है।
जी, जी, जी। जी।
उस समस्या पे अगर आप यहाँ के सभासद होते हैं तो क्या क्या अपने हिसाब से करने वाले हैं?
नहीं, पानी तो सप्लाई आती है यहाँ से नगर पंचायत की, फिर भी अगर जो, जो भी दिक्कत होगा उसको सबसे आगे आके ठीक कराने का काम करूँगा।
चलिए, तो ये रहे हमारे शैलेश सिंह, जो वार्ड संख्या आठ के सभासद प्रत्याशी हैं, जिनका एजेंडा है। आपने एजेंडे को बात सुना, इनके बातों को सुना, कितना समर्थन मिल पा रहा है, जनता इनके बारे में क्या सोच रही है और क्या विकास करने वाले हैं। हम आगे भी मिलते रहेंगे। चुनावी अभी लहर चल रही है, चूँकि ये परतावल नगर पंचायत नहीं था, एक ग्राम सभा था और नगर पंचायत में तब्दील हो गया है, जिसको लेकर प्रत्याशी उभर कर निखर कर सामने आ गए हैं और अपने एजेंडे का प्रचार कर रहे हैं। तो ये रहे आज हमारे साथ शैलेश सिंह जी, जिनके एजेंडे को आपने सुना। और मैं आप फिर एक बार बता देना चाहूँगा, हम सभी प्रत्याशियों से मिलेंगे और बारी बारी करके एजेंडे पर चर्चा करेंगे। तो बने रहें खबरों में। धन्यवाद।